प्रेंड्स हमारे बहुत सारे यूजर्स ऐसे है जिन्होंने बहुत सारा प्यार दिया जिन्होंने बहुत ही ज्यादा लाइक किया और जिन्होंने कॉमेंट में अपनी परिशानियों को शेयर किया और हमें मोटिवेट किया कि हम उन लोगों के लिए कुछ अच्छा कर सके जो लोग हम पर trust करते हैं और बहुत सारे लोगों ने comment किया कि सर आप grand league की team के साथ साथ small league का भी team provide किया करो तो आज इस video में मैं आपको जो small league team बनाने का तरीका बताने वाला होना वो अगर आप apply करके अपना small league का team बनाते हैं तो आप हमेशा ही number one rank पे रहोगे small league में आपको number one से number two rank पर भी कोई नहीं कर सकता है so hey guys welcome back to your favorite channel logical fantasy trick और बिना किसी देरी के चलिए video को शुरू करते हैं और जानते हैं कि इस video में हम क्या क्या जानने वाले हैं सबसे पहले इस video में हम जो आपको बताएंगे कि कैसा होना चाहिए आपके small league का team कौन सा contest आपको small league में join करना चाहिए और सबसे बड़ी बात कि आपको small league में अपना contest कब join करना चाहिए और ये बात जानने के बाद आप video को तो बिना like के रही नहीं सकते हैं guys दोस्तो मैं नहीं समझता हूँ कि आपको ये बताने की जरूरत है कि small league होता क्या है आप सारे users भरी भाती इससे परीचित होंगे कि small league actually में होता क्या है small league एक से 10 sports वाले contest को बोला जाता है तो मेरा सबसे पहला point ये है कि dream 11 small league को organized कैसे करता है how small leagues organized by dream 11 दोस्तो अगर आप small league खिलते हैं तो आपने देखा होगा head to head में 3 या 4 member वाले contest में वहाँ पर जब आप team लगाते हैं तो वहाँ पर क्या होता है opponent team जो है उसका भी team same आपकी तरही होता है wore होता है और kभी-कभी team भी same होता है उससे क्या पता चलता है इससे पता ये चलता है कि हम आपके सामने वैसे खिलाडी को ही लाएंगे जो आपके मुकाबिल होगा जो आपके लेविल का होगा वो उसी तरीके के हमारे सामने ओपनेट को खड़ा करता है मतलब Dream 11 यहाँ पर ऐसा नहिए के शेर को बकरी के साथ लड़वाता है और share को share के साथ ही लड़ाता है मेरे कहने का sense यह है कि जिस level का आपका team होगा आपके सामने वैसाही team dream 11 देता है यही कारण है कि small league team कभी same दिखता है कभी captain vice captain same होता है और कभी vice captain का सिर्फ differ होता है मतलब कि सिर्फ एक या दो player मातर change होता है तो हमें इसी algorithm को हमें dream 11 के इसी algorithm को trick करना है और इसी algorithm का utilize करके हमें अपना team create करना है मुझे यह पता है कि यह video में भी यह delete हो जाए आने वाले time पे क्योंकि यह जो मैं trick बताने वाला हूँ यह dream 11 के norms के थोड़ा सा विरुद्ध है अगर dream 11 की team से कोई इस video को watch कर रहे है तो आप मुझे पहले email कर ले हर्श सर से भी यह request है कि वो मुझे पहले email कर ले ताकि मैं इसको resolve कर सकूँ अब चलिए हम यह जानते है कि इस algorithm का हमें फायदा कैसे उठाना चाहिए और उसके लिए हमें यह जानने की जरुवत है कि हमें contest कब join करना चाहिए नहीं पता है ना चलिए मैं बताता हूँ आपको हमें अपना contest match शुरू होने के 48 hour पहले join करना चाहिए हमेशा अब आप कहोगे कि ऐसा क्यूँ तो इसके पीछे भी logic है 48 hours पहले जो भी अपना small league का contest join करते हैं वो जैसे तैसे अपना team create करके contest join कर लेते हैं और आपको भी ऐसा ही करना है आपको specially weak team create करके contest को join कर लेना है 48 hour पहले अपना strong team नहीं create करना है जिस team में playing 11 के सारे players almost खेलने चाहिए और आपको contest join कर लेना है और payment भी कर देना है इससे होगा ये कि dream 11 उस time पे हमारे सामने हमने जो weak team create करेया है उसके according opponent को लाके रख देगा यानि हमारा जो opponent होगा वो बिल्कुल weak opponent होगा और इससे फायदा क्या होगा मैं आपको बताता हूँ अब हमें हमारा opponent मिल चुका है तो इससे फायदा ये होगा कि आप जाके अपना team सुधार लेते हो तो वहाँ पर आपका जो opponent है तो वो तो वैसे ही already weak team लगाया है तो वो already weak रह गया दूसरा फायदा ये है कि अगर last में उस opponent को ये याद भी आता है उस दिन आपको contest नहीं join करना है इसके पीछे बहुत बड़ा reason है वो ये कि same day में dream 11 पे खासकर small league में वो लोग contest join करते हैं जिनका skill small league में बहुत high होता है हमसे बहुत बहुत बहुतर वो लोग होते हैं वैसे लिए लोग same day में आके contest join करते हैं आपको अपना team या तो 48 आओर पहले join करना है या फिर line up के बाद line up के 20 minute के बाद match चुरू होने के 10 minute पहले join करना है क्योंकि 10 minute पहले तक जो भी high skill वाले लोग होते हैं वो अपना team create कर चुके होते हैं और आपके सामने जो opponent होता है वो जल्दबाजी वाला opponent ही सिर्फ रह जाता है small league खेलने के लिए जो दूसरा point है वो है कि कौन सा contest आपको join करना चाहिए दोस्तों ये point जानने से पहले वीडियो को जल्दी से like कर दे क्योंकि आपका एक like है जो मुझे motivation देता है इस तरह का content create करने के लिए कर दिया like आपने अब चलिए मैं आपको बताता हूँ कि कौन सा contest आपको join करना चाहिए तो मैं मेरे personal analysis के आधार पे मैं अपने personal experience के according आपको बता रहा हूँ कि आपको हमेशा 2, 3, 4 member वाला ही small league join करना चाहिए क्योंकि वहाँ आपके जीतने के chances बहुत high होते हैं और अगर आप head to head खेलते हैं तो वहाँ पर आपके rank हमेशा number वनाएगा इस trick का use करके अब जान चुके हैं कि आपको कौन सा contest join करना है कब contest join करना है अब चलिए बात करते कि आपको team कैसे create करना है क्योंकि main चीज तो यही है कि how to create team for a small league main चीज यही है तो मैं आपको अब यह बताता हूँ कि आपको team कैसे create करना है इस scenario में आपको जादा कुछ नहीं करना है आपको जो अपना team create करना है उसमें 8 ऐसे player को रखने है जिनका selection percentage high हो most probably कि आपके opponent के team में भी ऐसे ही 8 player हो जिनका selection percentage हाई हो अब 3 player का आपको भर भर के यहां पे analysis करना है और बहुत अच्छे से research करना है और उस 3 player में आपको mostly baller और all-rounder को लेके चलना है और आप कोशिश करें कि जो baller हो उसका selection percentage कम हो और जो अपने कोटे का पूरा 4 over balling कराते हो लेकिन उनका वो wicket taking nature के उतने नहीं हो उनको wicket कम मिलता हो मतलब recently उनको wicket कम मिला हो और आपको लगे कि आज यह अच्छा perform कर सकता है तो आपको वैसे player को अपने team में लेके चलना है और अगर all rounder वाले section में कोई ऐसा player आपको दिख जाये जो top order में batting करता हो और अपने कोटे का 3 या 4 over balling भी कराता हो तो उस player को भी आपको अपको अपनी team में must pick करना है और अगर उस player का selection percentage कम है तो तो और भी जादा अच्छा है guys अब चलिए मैं बात करता हूँ तीसरे player की तीसरा player आपको कैसा लेना है अब तीसरा player जो आपको prefer करना है वो करना है batting section से मतलब वैसा batsman जो 4 या 5 number पर batting आता हो और जो recently informed हो और जिनको सारे लोग ये सोच के ignore कर रहे हो कि क्या पता इनकी batting आये ही नहीं लही जाता है अब हम अपना team भी create कर चुके है तो अब बात आती है कि आपको captain और vice captain कैसे चुनना है तो captain vice captain चुनने के दो तरीके हैं यहाँ पर सबसे पहला कि आपको अपना captain उसे लेकर चलना है जिसको सारे लोगों ने captain बना रखा जिसका selection percentage, captain से selection percentage सबसे जादा हो उसे आपको captain बना लेना है लेकिन vice captain आपको उसे बनाना है जिसके पास opportunity हो कुछ बड़ा करने का जो recently average player हो recently average player से मेरा sense यह है कि जो हर match में कुछ ना कुछ points दे कर चलता हो भले वो dream team का member ना हो लेकिन कुछ ना कुछ points दे कर चलता हो या आप उस baller को अपना vice captain बना सकते है जो हर match में लगबग एक wicket लेता ही हो consistency के साथ उस baller के साथ भी आप vice captain के लिए जा सकते हैं क्योंकि T20 format में सबसे जादा points आपको baller ही दिलवाते हैं और खासकर आपको उस baller को प्लेफर करना है जो death में balling करता है और अगर इस तरीके सा आप अपना team create करते हैं ये team बिलकुल unique create होगा और अगर आपने ये सब चीज अपलाई करके team create किया तो आपको एक number से दो number पर भी कोई नहीं कर सकता है I guarantee you guys surety दे रहा हूँ मैं आपको कि आप इस तरीके का use करे अपना team create करे और आप देखे small league में हमेशा ही win करोगे अब दूसरा जो तरीका है captain wise captain बनाने का तो mostly fantasy खेलने वाले अपने small league team का captain उसे बना देते हैं जो पिछले match में बहुत अच्छा performance किया होता है और जो player dream team का captain भी रह चुका होता है और fantasy में अकसर देखा गया है कि जो player अपने पिछले match में dream team का captain रह चुका है वो अपने अगले match में एक average performance देखकर ही जाता है या फिर कुछ कर नहीं पाता है तो आपको captain उसे नहीं बनाना है जो पिछले match में dream team का captain रह चुका है बलकि आपको उसे captain बनाना है उस player को जो player consistency के साथ एक average point देता आ रहा हो आप अपनी team में उसे captain बनाए ना कि उसे captain बनाए जो अपने recent matches में dream team का captain रह चुका हो क्योंकि high chances होते हैं कि वो dream team का captain इस match में अच्छा performance ना कर पाए अगर आप fantasy खेलते हो तो आप इस logic का analysis कर सकते हो dream 11 पर जाके dream 11 पर search करके वहाँ देख सकते हो आपके जो player अपने एक match में dream team का captain रह चुका है क्या वो अपने अगले match में अच्छा performance कर पाया है आप बिल्कुल ऐसा ही पाएंगे guys जैसा मैं आभी आपको बता रहा हूँ क्योंकि ये एक बहुत deep analysis के बाद मैं आपको बता रहा हूँ साथ में comment section में अपना feedback जरूर देना के video आपको कैसा लगया और मैंने जो बीच में बोला है comment करें कि क्या ऐसा होता है कि नहीं होता है जो mostly लोग captaincy के साथ जाते हैं उसके लिए तो जरूर comment करें guys so मिलते हैं हम आपसे अगली video में ऐसे ही fantasy logical trick के साथ